ऐसे अनार आसे आम चोटी इसे इमली बड़ी इसे एक छोटे उसे उल्लू बड़े उसे उन्लू अब आगे पड़ो एसे एडी ऐसे अनक नमस्ते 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 मादना चाते हो हाज अजी, हाज अज़ अच्छा क्या नाम है तुम्हारा? मेरे नाम? हाँ रुक्षानक अश्वाेंड ऐसा भी कोई नाम होता है अपना असली नाम बताओ जो तुम्हारे अभु बोलते हैं अल्य हो मेरे नाम खिल्लि यह संट शेक चिल्लि ? तो शेक चिल्ली क्या पढ़ना चाते हो तो अंग्रेजी पढ़ना चाते हो तो ठीक है हम आज से ही तुमारी इंग्लिश की पढ़ाई शुरू कर देखता हूं तुम मुझे क्यों घूर रहे हो तुमी तो कहीं दिहान से देखना अरे बाबा उहां पर बैठो जाकर टीक टीक बैठता हूं अकड रही है शेक चिल्ली इंग्लिश का सबसे पहला अक्षर होता है ए ए ए फोर होता है अकबर की बहू अकबर की बहू हाँ जी अधा हमारा पडोसी अकबर पडोसी है हाँ अकबर की बहू इसकी बहू का नाम आसमीना यह अंग्रेजी होती है हाँ हाँ तीक है अब अगला अक्षर देखो अगला देखाओ अगला अक्षर होता है अगला अक्षर आता है सी हाँ तो सी फोर होता है चमन की साली इसमें हसने की क्या बात है तो अच्छा यह सही है वाई चमन की साली मेडम जी हाँ जी ऐसते में भी पता दूँ बता दोगा हाँ मैं अक्षर लिखोंगी उसका मीनिंग बताना है तुम्हें ठीक है लिख दो यह मैंने लिखा एम तो एम फोर बताओ क्या होता है आओ हाँ जी एम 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 फोर बताओ क्या होता है भी एम नहीं के हो पिल्कुल शहीं बिल्कुल सही मेडम चीएर में इनकोल टा यह मंत्या ठांट यह मंप्र को यह मंप्र को कोई भी हो अरां उसे बैठ जाने साले के चसमें तार दूँआ बैठ जाओ चुप चाप बभी ना तार रहा है तेले बाप के चसमें मैं सही बताया तुमने एक और अक्षर पूछू आप बूछे बूछे बता दूँआ ठीक है कि बैठो चलो कि यह मैंने लिखा डबलू तो शेक चिल्ली डबलू फोर बताओ क्या होता है आओ यह क्या आ रहाँ आ रहाँ आ रहाँ बहुत पड़े स्री हो रहा अवे यह समझ मैं या रहा यह उपणी चे उपणी चे अले एक से उल्टे हो रहे क्या हुआ बताओ बताओ मैंडम जी मंँकी बहुतो पर कर लें भैस एक चेंदने के लिखा और Спावимости को्वाज सेटे लिख क्या हो रहाँ आओ हो रहाँ यह कुआ नाम कोकर दूंगी तुमारा दो प्स dzioo давно की तक है रहाँ पर किया ट्याजरा थि वा इता damn नाम मत काटो मेडम जी अरण जो चुप चाप ठीक है मेडम जी अधिक है जो ठीक है हम सब्जक्ट बदल देते हैं आप दो यह ले